साथियों, हम इस बात के प्रति भी सजग है कि देश की सुरक्षा के लिए चुनौतियों का स्वरूप बदल चुका है। हम अपनी रक्षा तैयारियों को इन चुनौतियों के अनुरूप करने के लिए भरसक प्रयास कर रहे हैं, प्रोएक्टिव कदम उठा रहे हैं। हमारा प्रयास है कि हमारी defence power, economic power, technical power के साथ इंटरनेशनल रिलेशन की पावर, पब्लिक के कॉन्फिडेंस की पावर, देश की सॉफ्ट पावर, इन सभी फैक्टर्स में एक सिनर्जी हो। ये परिवर्तन आज के समय की मांग है। भाइयों और बहनों, पिछले 3 साल में रक्षा और सुरक्षा से जुड़े पूरे ecosystem में बदलाव की एक शुरुआत हुई है, बहुत नई पहल की गई है। जहां एक और हम आवश्यक साजो सामान के विषय को प्राथमिकता के साथ एड्रेस कर रहे हैं, वहीं देश में ही आवश्यक टेक्नोलॉजी के विकास के लिए प्रोएक्टिव एजेंडा भी सेट किया जा रहा है। लाइसेंसिंग प्रक्रिया से एक्सपोर्ट प्रक्रिया तक हम पूरे सिस्टम में पारदर्शिता और संतुलित प्रतिस्पर्धा ला रहे हैं। विदेशी निवेश को प्रोत्साहन देने के लिए भी हमारी सरकार ने अनेक कदम उठाए हैं। अब 49% एफडीआई ऑटोमेटिक रूट से किया जा सकता है। defence सेक्टर के कुछ क्षेत्रों में तो अब 100% एफडीआई का रास्ता खुल गया है। defence प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर्स में भी हमने बहुत बड़े बदलाव किए हैं। इनसे Make in India को भी बढ़ावा मिल रहा है। इससे रोजगार के भी नए अवसरों का निर्माण हो रहा है। जैसे मुझे बताया गया है कि INS Kalvari के निर्माण में लगभग 12 लाख मैन डेज लगे हैं। इसके निर्माण के दौरान जो तकनीकी दक्षता भारतीय कंपनियों को, भारतीय उद्योगों को, छोटे उद्यमियों को और हमारे इंजीनियरों को मिली है, वो देश के लिए एक तरह से टैलेंट ट्रेजर है। ये स्किल सेट हमारे लिए एक एसेट है, जिसका लाभ देश को भविष्य में लगातार मिलता रहेगा।